हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आप एकदम प्रोफेशनल स्टाइल से एकदम नई रेसिपी को सीखने वाले हैं। आज मैं आपको एक पाउंड का Avacado truffle cake बनाना सिखाऊंगी। ये जो Avacado फ्रूट है ना फ्रेंड्स, वो फॉरेन कंट्री में काफ़ी फेमस है। वो लोग इसका जैम, स्प्रेड लेकर के टोस्ट वगैरह पर खाते हैं और उनके अंदर ये टेस्ट भी डेवलप है। बट हमारी इंडिया में इसका टेस्ट ज़्यादा लोगों को नहीं पता। हो सकता है ये फ्रूट बहुत रेयर है, कॉस्टली मिलता है नॉर्मल फ्रूट से, तो लोग इसके बारे में ज़्यादा नहीं जानते और जानना चाहते भी नहीं है। हम लोग अपने आम संतरे में ही खुश रहते हैं। तो आज मुझे जो Cake का Order आया ना एवाकाडो का, वो दरअसल मेरी customer फॉरेन में रहती थी और अभी अभी इंडिया में शिफ्ट हुई है, बट उनके अंदर वहाँ का टेस्ट डेवलप है, तो उन्होंने मुझसे इस केक की डिमांड की। उन्होंने पहले बेकरी में भी ट्राई किया, बट वहाँ पर सभी ने मना कर दिया। तो मुझे जब उन्होंने बोला तो मैंने इसको खा करके देखा तो मुझे कुछ ये बटरी क्रीमी जैसा टेक्सचर वाला लगा। इसे वैसे रॉ कच्चा खाया जाता है, बट अगर केक में हम इसे कच्चा डालेंगे ना तो हो सकता है इसका टेस्ट कुछ अलग हो जाए। तो मैंने इसका बनाया एक क्रश और उससे बहुत ही प्रोफेशनल स्टाइल से एक Avacado truffle cake बनाया। तो उसी की रेसिपी आज आप सीखेंगे। तो अगर आप एक होम बेकर हैं, ऐसे Cake के order आए तो आप मेरे इस मेथड को ट्राई कीजिए। नहीं आते हैं तो कुछ अलग अपना देने के लिए, बाजार से अपने आप को अपग्रेड करने के लिए आप इस यूनिक से फ्लेवर वाले केक को ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स ये जो एवाकाडो है ना, बड़ी मुश्किल से मुझे गुवाहाटी में मिला। नॉर्मल शॉप्स पर तो मिला ही नहीं, मॉल में एक जगह पर ढूंढने पर बहुत ही कॉस्टली आता है, मिला दो सौ रुपये का ये मुझे एक पड़ा। बट कोई बात नहीं, केक भी हमारा कॉस्टली ही बनेगा क्योंकि फ्रूट ही हमारा कॉस्टली है। तो मैंने ना इसे बीच में से जब कट किया तो इसका एक मोटा सा सीड निकलता है जिसे मैंने साइड में रख दिया और मेरे बच्चों ने ना उसे बाहर गार्डन में उगाया भी है। वो लोग ये सोच रहे हैं कि इसमें से एवाकाडो निकलेगा। फिर मैंने सोचा स्पून से इसके अंदर का जितना भी ये पल्पी टेक्सचर है वो निकाल लेती हूँ। दरअसल पल्पी भी नहीं, बहुत ही लेदरी और बटरी टाइप इसका जो अंदर का पल्प है वो है। तो मैं उसको चम्मच या किसी स्कूपर से आपको निकाल लेना है। लोग तो इसे ऐसे ही कच्चा खा जाते हैं, मैंने भी खा के देखा, बड़ा ही अलग सा टेस्ट है जो कि हम लोगों को उतना पसंद नहीं आएगा क्योंकि हम लोग इसके आदी नहीं है, मतलब इसके शौकीन नहीं है। बट केक तो बनाना ही है। तो मैंने एक एवाकाडो का पूरा ये जो अंदर का पल्प है वो निकाल लिया। अब फ्रेंड्स इसको ऐसे ही तोड़ तोड़ करके मैं केक में डालूंगी तो वो उतना टेस्टी नहीं बनेगा। तो मैंने क्या सोचा, इसका बनाऊंगी क्रश और फिर इसे यूज करूंगी। तो इस सारे मिक्सचर को मैंने डाला अपने मिक्सर जार में और इसे एकदम दरदरा पीसा है, कोर्स, बहुत फाइन नहीं पीसना है, पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरीके से आपको पीसना है। जरूरत लगे तो आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। अब सारे इस मिक्सचर को मैंने निकाला फ्राइंग पैन में और इसे मैंने जब टेस्ट किया था ना फ्रेंड्स, तब ये मुझे हल्का सा मतलब बटरी जैसा लगा, तो मीठा नहीं था। बट केक में अगर हम ऐसी चीजें डालेंगे तो वो कुछ अलग स्वाद ना दें, इसीलिए मैंने इसके अंदर दो टेबलस्पून के करीब डाल दी चीनी, यानी कि शुगर। और पिसी हुई चीनी नहीं डालनी है आपको, चीनी ही डालनी है सो that वो कैरमलाइज हो जाए एवोकाडो के अंदर। और फिर मैंने इसे गैस पर धीमी आंच पर इस तरीके से लगभग एक से दो मिनट तक सौटे किया ताकि इसका एक बहुत ही प्यारा सा टेस्ट डेवलप हो जाए।
और हम इसमें कोई फ्लेवर नहीं ऐड करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि मैं इसे चॉकलेट के कॉम्बिनेशन में बना रही हूँ तो वो सब हाइड ना हो जाए। तो ये इस तरीके से क्रश इसका बन गया। अब हम इसे कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे और यहाँ पर ये क्रश अगर आपको गाढ़ा लगे तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि पकाने में एक दो मिनट में ना ये ड्राई होने लगता है, तो वो ना हो इसलिए मैंने हल्का पानी डाल करके बढ़िया से इसे सौटे कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा एवाकाडो का जो क्रश है वो रेडी हो गया है। इसकी खुशबू काफी अच्छी सी है, अलग सी है, हम उतने उसके फेमिलराइज नहीं है, बट हाँ अच्छी सी एक अलग सी खुशबू है जो कि केक वगैरह में अच्छी लगेगी और जिनका टेस्ट इस तरीके का डेवलप है उन्हें तो शायद अच्छी ही लगेगी। तो यहाँ पर क्रश जब बन गया तो मैंने उसे कर लिया कम्प्लीटली ठंडा। तो चलिए अब करते हैं आगे की तैयारी, बनाते हैं केक स्पॉन्ज। तो यहाँ पर मैं चॉकलेट के साथ इसका कॉम्बिनेशन कर रही हूँ, इसीलिए मैं ट्रोपोलाइट का ये जो चॉकलेट प्रीमिक्स है वो यूज़ कर रही हूँ। ये कुछ अलग तरीके का प्रीमिक्स की पैकिंग आई है और ये दो सौ बीस रुपये का मुझे एक के जी पड़ा। वनीला वाला इसका वन एटी वन नाइन्टी का आ जाता है। तो आज हमें फ्रेंड्स बनाना है आधा केजी यानी कि एक पाउंड का Avacado truffle cake. बट मैं प्रीमिक्स यहाँ पर थ्री फोर्थ कप ही लूंगी, डेढ़ कप नहीं लूंगी, क्योंकि इसके अंदर चॉकलेट और एवाकाडो की पूरी फिलिंग जाएगी, उससे वेट हमारा ओवर वेट ना हो जाए इसीलिए। वैसे इस कंप्लीट रेसिपी का मेजरमेंट आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे पानी और बनाएंगे इसका स्मूथ सा बैटर। बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी रखेंगे क्योंकि अभी हमें इसमें एवाकाडो भी ऐड करना है। तो इस तरीके से ये देखिए हमारा मिक्सचर बन जाएगा। फिर उसके बाद जो हमने क्रश बनाया था ना, उसका लगभग आधा हम इसके अंदर डाल देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक एवाकाडो से आप आराम से आधा केजी का केक बना सकते हैं। वहीं अगर आपको एक केजी यानी कि दो पाउंड का Avacado truffle cake बनाना हो तब आपको दो एवाकाडो लेने होंगे ताकि टेस्ट अच्छे से और फ्लेवर अच्छे से उभर करके आए। तो यहाँ पर देखिए लगभग आधा क्रश डालने के बाद हमारा जो बैटर है वो कुछ इस तरीके का हो जाएगा, क्योंकि हमने दरदरा पीसा था ना, तो इसलिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी है। अब यहाँ पर मैंने ये पाँच इंची का अपना बर्तन लिया है जिसके अंदर मैंने ऑडी का जो इको बेक बेकिंग पेपर है ना वो रीयूज करके मैं आज यूज कर रही हूँ। और अब इसके अंदर हम सारा बैटर डाल देंगे और इसमें मैंने कोई ऑयल बटर नहीं लगाया है क्योंकि आराम से निकल जाएगा। और फ्रेंड्स जिस दिन ये केक बना रही थी ना उस दिन एक और मुझे चॉकलेट केक बनाना था जिसकी रेसिपी मैं आपको अगले वीडियो में जरूर दिखाऊंगी। तो मैंने इन दोनों ही केक को अपने 25 लीटर ओटीजी के अंदर प्रीहीट करके बेक कर लिया। और बेक करने का प्रॉपर तरीका आप जानते ही हैं, 180 डिग्री पर पहले प्रीहीट कीजिए और फिर लगभग 25 से 30 मिनट के लिए अगर आप एक केक बेक कर रहे हैं तो लोअर रॉड्स पे ऑन कर लीजिए। मेरे ये केक दो थे तो मैंने 40 मिनट तक इसे बेक किया। तो एक एक करके हम इन दोनों को निकाल लेते हैं और जो हमने एवाकाडो का स्पॉन्ज बनाया है उसकी डेकोरेशन करना स्टार्ट करते हैं। और ये देखिए निकालते वक्त मेरा हाथ इसमें लग गया तो ये दब गया है। तो फ्रेंड्स इस केक का जो साइज होगा वो छोटा होगा बट वेट जो होगा वो हमारा एक पाउंड का होगा। तो प्रीमिक्स में थ्री फोर्थ कप ले रही थी, इसीलिए मैंने छोटे इंच का बर्तन चूज किया, अदरवाइज केक की फिर हाइट ही नहीं आती बिल्कुल भी। बहुत सारे लोग बोलते हैं मैम अपने केक टिन की हाइट बताया कीजिए, तो देखिए मेरे जितने भी बर्तन हैं उनकी सभी की लगभग दो या ढाई इंच की हाइट ही रहती है। तो चलिए अब इसकी लेयर्स को कट करते हैं। तो ऊपर की लेयर मैंने हटा दी है और इस केक की कम ही हाइट है तो मैं केवल दो लेयर में इसको कट कर रही हूँ और इसी के अंदर मैं बढ़िया से एवाकाडो की फिलिंग करूंगी। तो देखिए अंदर से टेक्सचर में देखिए आपको दिख रहा होगा एवाकाडो बहुत ही अच्छे से आ रहा है।
चलिए अब इसको trufflecake हम बना रहे हैं तो उसके लिए हमें चाहिए होगा चॉकलेट कंपाउंड। तो यहाँ मेरे पास मोड कंपनी का ये डार्क चॉकलेट कंपाउंड है। तो इसके अंदर देखिए चार स्लैब्स आती हैं हंड्रेड हंड्रेड ग्राम्स की, तो टोटल ये फोर हंड्रेड ग्राम का होता है। तो मुझे आज के केक के लिए डेढ़ सौ ग्राम चॉकलेट चाहिए होगा, तो मैं डेढ़ स्लैब इसका लूंगी। तो इसको अब हम क्या करेंगे, छोटे छोटे पीसेस में फ्राइंग पैन में कट करके डाल देंगे और लगभग आधा कप हम इसके अंदर अपनी whipping cream ऐड करेंगे, क्योंकि हमें इसका बनाना होगा एक ट्रफल। तो दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद धीमी आंच पर अब हम इसे गर्म करेंगे और धीरे-धीरे इस चॉकलेट को मेल्ट करेंगे इस क्रीम के अंदर, ताकि हमारा परफेक्ट एक गनाश बन जाए। तो ये रेसिपी है, कई बार मैं अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ माइक्रोवेव वगैरह में। आ, सभी बोलते हैं कि मैम हमारे पास माइक्रोवेव नहीं है तो गैस पर बनाना सिखाइए, तो इसलिए मैंने सोचा इसे गैस पर बनाती हूँ ताकि सब लोगों के लिए ईजी हो जाए। तो धीमी आंच पर देखिए मैं इसे चलाती रही हूँ, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है आपको, कंटिन्यूस आपको चलाते रहना है। जब धीरे धीरे आपकी चॉकलेट पूरी मेल्ट हो जाए तब आपको गैस बंद करना है और फिर हल्के फुल्के चंक जो होंगे वो इसकी गर्माहट में ही खुद ही मेल्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर पूरी चॉकलेट मेल्ट हो गई है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसे अपने काउंटर टेबल पर रखूंगी। ये देखिए पूरी चॉकलेट बढ़िया से मेल्ट हो गई है, कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेजरमेंट मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर एक कप चॉकलेट लिया है ना तो आधा कप आपको क्रीम लेनी होगी। वहीं अगर आपने आधा कप चॉकलेट लिया है छोटे छोटे पीसेस में तो आपको वन फोर्थ कप क्रीम डालनी होगी। अब इसमें शाइन इफेक्ट आ जाए और बहुत ही बढ़िया टेक्सचर रहे, उसके लिए मैंने इसमें आधा टेबलस्पून डाला है एडिबल रिफाइंड ऑयल। आप बटर, न्यूट्रल जेल भी डाल सकते हैं, बट हर किसी के पास वो होता नहीं है, तो आप ऑयल से भी अपना काम कर सकते हैं और इसमें कोई टेस्ट में चेंज नहीं आता। मैं खुद ट्राई कर चुकी हूँ, टेस्ट भी कर चुकी हूँ। तो यहाँ पर इसे ठंडा करने के बाद जब मैं इसको छोड़ूंगी ना तो इस तरीके की कंसिस्टेंसी मुझे मिलेगी। मुझे इसका ट्रफल बनाना है तो थोड़ा सा और ठंडा होने देंगे, ये धीरे धीरे जो है गाढ़ा होने लगेगा। तो यहाँ पर अब ये कम्प्लीटली ठंडा हो गया है फ्रेंड्स, और मुझे बनाना है इसका ट्रफल भी और इसकी ड्रिप्स भी। तो अब मैं क्या करूंगी, एक बाउल में थोड़ा सा इसे निकाल लूंगी और उसे रखूंगी फ्रिज में, सो that ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए, और थोड़ा मैं फ्राइंग पैन में ही छोड़ दूंगी क्योंकि उससे मुझे ड्रिप्स बनानी है। चलिए ट्रफल को मैंने फ्रिज में रख दिया और तब तक हम केक की थोड़ी सी लेयरिंग कर लेते हैं। तो केक छोटा है ना फ्रेंड्स, तो बोर्ड भी छोटू वाला ही लिया है। सबसे पहले केक की पहली लेयर रखी, हमारे पास दो ही लेयर हैं, और इसको हम सिंपल चीनी और पानी के मिक्सचर से मॉइस्ट करेंगे। कोई भी क्रश नहीं लगाऊंगी, नहीं तो एवाकाडो का जो फ्लेवर है वो दब जाएगा, हाइड हो जाएगा। अब जो ट्रफल मैंने फ्रिज में रखा था ना फ्रेंड्स, केवल पांच मिनट ही रखा और ये देखिए थिक हो गया है। तो इसको मैं भर लूंगी पाइपिंग बैग में ताकि हमें इससे काम करने में आसानी हो। ट्रफल को अगर आप डायरेक्ट स्पेचुला से केक पर अप्लाई करेंगे ना तो कहीं ज्यादा कहीं कम और बहुत कुछ मेसी हो जाएगा। इस तरीके से काम परफेक्ट होगा और एक्स्ट्रा भी नहीं लगेगा। तो यहाँ हमने 100 ग्राम चॉकलेट कंपाउंड से और आधा कप whipping cream से जो ट्रफल बनाया है वो पाइपिंग बैग में भर लिया और थोड़ा मैंने छोड़ दिया है अपने फ्राइंग पैन में ड्रिप्स बनाने के लिए। और अब इस ट्रफल से ही हम केक की आइसिंग करेंगे, बीच में कोई भी हम whipped cream वगैरह नहीं लगा रहे हैं। तो धीरे धीरे टर्न टेबल को रोटेट करते हुए देखिए इस तरीके से आपको इस ट्रफल को स्प्रेड करना है। और अभी ना मैं स्पेचुला से इसे स्प्रेड नहीं करूंगी, अदरवाइज वो उसी में लग जाएगा। तो मुझे बनाना है Avacado truffle cake. तो यहाँ पर जो क्रश हमारा बच गया था उस पूरे ही क्रश को हम इस फिलिंग में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से करने से ना हर केक की बाइट में एवोकाडो का फ्लेवर आएगा, केक स्पॉन्ज में भी आएगा, लेयरिंग में भी एक अलग सा टेस्ट आएगा, तो मतलब मजा ही आ जाएगा खाने का। मैंने इसे बनाने के बाद ना फ्रेंड्स अपने घर के लिए भी एक बनाया, बच्चों ने डिमांड की कि भाई हमें भी टेस्ट करना है, तो काफी अच्छा response मिला। पाइनएप्पल और मैंगो के आगे तो फ्रेंड्स हमें कुछ पसंद नहीं आएगा, बट हाँ फॉर अ चेंज आप ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि हम सभी को ना अलग-अलग चीजें ट्राई जरूर करनी चाहिए। ऊपर जाने से पहले हर चीज का टेस्ट फ्लेवर तो लेना एक बार बनता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स ट्रफल को ना अब मैं पाइपिंग बैग से ही इसके चारों तरफ लगा करके इसकी फाइनल आइसिंग टाइप ही करूंगी। और फ्रेंड्स ये जो रेसिपी आज मैं बना रही हूँ ना, ये मेरी खुद की रेसिपी है जिसे मैंने नेट पर इधर उधर से सर्च करके थोड़ा सा अपना इनोवेशन देकर बनाया है। तो हो सकता है ये यूट्यूब पर पहले भी आ गई हो, तो आप लोगों से विनती है कि कॉपी कॉपी मत लिखिएगा, क्योंकि मेरी ये जो रेसिपी है वो एकदम न्यू इनोवेशन है, चाहे तो आप कंपेयर करके भी देख सकते हैं। तो विनती है फ्रेंड्स, चीज को समझने की कोशिश कीजिएगा। हर आदमी अपना कुछ नया ट्राई करता है, एक चीज लेकर के पचासों वीडियोस बनती हैं, तो वो ये नहीं होता कि उससे देख करके बना लिया। तो यहाँ पर ट्रफल मैंने देखिए साइड्स में ऊपर जितना था लगा दिया है। अब फ्रेंड्स इसको स्प्रेड करना ना कुछ आसान नहीं होता, और अभी चल रही है विंटर्स, तो ये जमने लगता है। तो मैंने क्या किया है, ग्लास में एकदम तेज गर्म पानी लिया है और अपने पैलेट नाइफ को उसमें पहले डिप कर लिया है, और अब मैं इसकी कर रही हूँ फिनिशिंग। ये देखिए इससे क्या होगा, गनाश हल्का हल्का ना गर्म स्पेचुला सॉरी पैलेट नाइफ की वजह से ना मेल्ट होगा और हमें इसको चलाने में मतलब इसकी फिनिशिंग देने में आसानी होगी। थोड़ा सा मेसी होगा, दिक्कत भी आएगी, बट गर्म पानी में अगर आप कंटिन्यूस बार बार डिप करेंगे ना तो ये काम आपका आसान हो जाएगा। तो धीरे धीरे मैं इसकी देखिए फिनिशिंग कर रही हूँ। एक से दो बार में मेरी तो देखिए ऐसी हुई, हो सकता है आप और अच्छे से कर पाएं और करिएगा भी जरूर, बट ज़्यादा अगर मैं इसको प्रेशर दे करके बार बार इस तरीके से फेरूंगी ना तो ये गनाश धीरे धीरे निकलने लगेगा और अंदर का केक जो है वो टूट सकता है। तो जितनी यहाँ पर ये हो पाएगी मैं उतनी ही करूंगी, क्योंकि इसके ऊपर मैं एक स्क्रैपर भी मारूंगी तो इतना में मेरा काम चल जाएगा और ऊपर एक डेकोरेशन भी करनी है। तो यहाँ पर साइड की तो फिनिशिंग ऑलमोस्ट हो गई है, मैं ऊपर का थोड़ा सा ये जो ट्रफल है उस साइड से अंदर की तरफ कर रही हूँ सो that अच्छे से ये लेवल में आ जाए। अब मैंने स्क्रैपर को भी फ्रेंड्स गर्म पानी में डिप किया है और इस तरीके से हल्का सा टच करना है आपको केक पर और टर्न टेबल को रोटेट कर देना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा अगर हम प्रेशर दे करके इसको लगा देंगे ना तो फिर केक दिखने लगेगा अंदर से, तो वो नहीं करना है, हल्के हाथों से ही काम करना है। तो फिनिशिंग अभी बहुत से लोगों को नहीं पसंद आएगी, कमेंट में कर भी जाएंगे, बट मैं <laughs> इतना ही कर पाई फ्रेंड्स, मुझसे नहीं हुई। आपसे अच्छे से हो तो आप जरूर कीजिए, पर कोशिश जारी रखिएगा। <laughs> तो अब हम इसकी डेकोरेशन करेंगे ऊपर के पार्ट के लिए। तो मैंने थोड़ी ही whipped cream ली है और इसमें जो हमने ट्रफल बचाया था ना फ्राइंग पैन में वो ऐड कर देंगे। ये थोड़ा गाढ़ा हो गया था ना तो मैंने गैस पर हल्का गर्म किया जिससे ये थोड़ा पतला हो गया। और अब हम दोनों चीज़ों को करेंगे मिक्स, बट मैं इसमें एक अलग सा कलर भी चाहती हूँ, तो मैंने यहाँ पर लिक्विड पिंक कलर की एक दो ड्रॉप डाल दी है। और अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ना मुझे कुछ अलग सा ये चॉकलेटी पिंकी सा टेक्सचर मिला है, ये देखिए, क्योंकि एक लेडी का केक है ना तो मैंने सोचा कुछ पिंक कलर ऐड कर देती हूँ सो that ये चॉकलेट फ्रॉस्टिंग से अलग हो जाए। और यहाँ पर मैंने छोटे साइज का नूर का एनवन नोजल लिया है, आपको मैंने नोजल दिखा दिया है, इस पर नंबर नहीं है, अदरवाइज वो भी बता देती। जैसे एन वन नोजल होता है ना, बिल्कुल उसी की लुक का होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से बाहर से अंदर की तरफ ना ये पेटल्स बना करके इस डिजाइन को बनाएंगे। बट यहाँ मुझसे गलती हुई फ्रेंड्स, आप मत कीजिएगा। मैंने जो ट्रफल बनाया था ना उसको छाना नहीं और क्रीम में मिक्स कर दिया, तो हो सकता है छोटे-छोटे चॉकलेट के ना दाने रह जाएं, जो कि वैसे तो दिक्कत नहीं देंगे, बट अगर आपने ऐसे नोजल में डाला है ना तो कहीं-कहीं दिक्कत देते हैं, मतलब ठीक से क्रीम बाहर नहीं आती है। तो ये मेरी गलती हो गई, बट आप इस गलती को मत कीजिएगा। ट्रफल को भी जब वो गर्म था, पतला था, तब छानिएगा जरूर। तो ये मैंने आपको अपनी गलती बता दी है ताकि आप उसे ना दोहराएं। मेरे पास तो कोई और ऑप्शन नहीं था, तो कैसे तैसे मैंने बना लिया। अब एक राउंड कंप्लीट करने के बाद मैं दूसरा राउंड भी बिल्कुल ऐसे ही कंप्लीट करूंगी और इस बार ना थोड़ी पेटल पहली वाली पेटल्स के एंड पर चढ़ा कर लेंगे इस तरीके से, सो that उनका एंड्स नहीं दिखेगा और हमारा एक नया छोटा सर्कल बन जाएगा। ये देखिए अब केक का साइज इतना है कि दो राउंड में ये ठीक लग रहा है, क्योंकि बीच में मैं यहाँ पर चोको चिप्स वगैरह डालूंगी। अब जो मेरा थोड़ा भी गनाश बचा था ना फ्रेंड्स, उसमें मैंने क्रीम डाली, थोड़ा सा पोरिंग कंसिस्टेंसी वाला मैंने उसको बनाया और पाइपिंग बैग में भर लिया और मैं ना केक की साइड में ये ड्रिप्स बना रही हूँ। वैसे इसकी जरूरत नहीं थी, एक्स्ट्रा ही चॉकलेट लग रही है, बट क्योंकि फिनिशिंग में मैं थोड़ी आज मात खा गई, उससे उतनी ठीक से नहीं हो पाई, क्योंकि एवाकाडो का नीचे केक ना दिखने लग गया था और गनाश मैंने बेवकूफ़ी में छाना नहीं, तो इस वजह से मुझे ये ड्रिप्स बनानी पड़ी सो that कहीं की जो फिनिशिंग दिख रही है वो हाइड हो जाए। बट अगर आप बट अगर आप परफेक्ट फिनिशिंग अच्छे से साइड की कर लेते हैं तब आपको ये ड्रिप्स बनाने की जरूरत नहीं है। मुझ पर उस दिन फ्रेंड्स वर्कलोड ज़्यादा था, जो दूसरा केक बनाया ना वो भी बनाकर देना था, तो जल्दबाजी में बस छानना रह गई, क्योंकि कभी-कभी ना हम let go कर लेते हैं कि हो जाएगा, बट वो लास्ट में देखिए दिक्कत देता है, क्योंकि शॉर्टकट कभी काम नहीं आता। तो यहाँ पर देखिए ड्रिप्स लगा करके और भी केक सुंदर लगने लग गया है वैसे तो। और अब मैं सेंटर में जो स्पेस छोड़ा है ना वहां पर स्पून की मदद से बहुत ही केयरफुली ये डाल रही हूँ चोको चिप्स। आपके पास जो भी एडिबल बीड्स वगैरह हो वो डाल सकते हैं, बट चॉकलेट केक है, ट्रफल है, तो ये चोको चिप्स अच्छे लगेंगे। अभी मेरे पास ना चॉकलेट की वर्मीसिली भी है, बिल्कुल जैसे सेमिया होती है ना वैसी होती है ये, और इसको मैं नीचे बॉर्डर पर स्प्रिंकल कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ बॉर्डर बना देंगे ना तो वो अच्छा नहीं लगेगा और ट्रफल मेरा खत्म हो गया, अदरवाइज ट्रफल का बॉर्डर बना देती। तो वर्मीसिली से बहुत ही एक प्यारा सा टेक्सचर आ जाएगा। और ये ना होना तो चॉकलेट को हल्का हल्का ग्रेट करके भी आप स्पून से यहाँ लगा सकते हैं, क्योंकि इस तरीके के केक्स में ना ऐसा वाला बॉर्डर अच्छा लगता है बजाय क्रीम का बॉर्डर। यहाँ स्पैचुला से ना थोड़ी फिनिशिंग मैंने दे दी, एक्स्ट्रा जो इधर उधर गिरा था उसको भी शेप में मैं ले आई हूँ और हमारा Avacado truffle cake जो है बन करके रेडी है। अभी इसकी पैकिंग प्राइसिंग भी मैं कैलकुलेट करके आपको बताऊंगी, बट पहले इसको थोड़ा सा हम और अट्रैक्टिव बनाएंगे। तो मेरे पास गोल्डन लस्चर डस्ट है फ्रेंड्स, उसको मैंने अपने स्प्रे पंप में भरा है और कुछ भी ऐड नहीं किया है, ना ही कोई ऑयल ना ही कोई इवापोरेक्स, सीधा पाउडर फॉर्म में ऐड उसमें किया है पंप में और स्प्रे कर रही हूँ। सिल्वर वाला इस पर कुछ जाता नहीं, गोल्डन से देखिए कितना सुंदर इफेक्ट एक गोल्डन टेक्सचर वाला आया है ऊपर की तरफ। नीचे मैं नहीं डालूंगी, साइड में भी नहीं डालूंगी क्योंकि चॉकलेट का फिर कलर छुप जाएगा। तो हमारा ये देखिए कितना शानदार केक बना है फ्रेंड्स। और वेट अगर आप करेंगे तो ये पूरा एक पाउंड का होगा। अभी मैं मेजर भी करूंगी, बट पहले इतनी मेहनत से पहली बार ये केक बनाया है तो कुछ वीडियोस कुछ फोटोज तो बनती हैं लेनी इसकी। और ये देखिए 533 ग्राम का, मतलब एक पाउंड से ऊपर का ही केक बना है। कुछ हमारा वेट बोर्ड वगैरह का भी होता है। और मैं एक होम बेकर हूँ फ्रेंड्स, मुझे अंदाजा रहता है कि चॉकलेट यूज हो रही है, एवाकाडो पूरा यूज हो रहा है, तो वेट बढ़ ना जाए, इसीलिए मैंने थ्री फोर्थ कप प्रीमिक्स लेकर के ही इसे बनाया था। तो इस तरीके से मैंने इसे पैक किया और किया डिलीवर। और फ्रेंड्स इस केक के मैंने लिए सेवन फिफ्टी रुपीज़। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि एवाकाडो ही हमारा महंगा है, ऊपर से चॉकलेट, ट्रफल और पूरी डेकोरेशन के हिसाब से अपना प्रॉफिट जब मैंने कैलकुलेट किया तो मुझे सेवन फिफ्टी रुपीज़ ही इसका फिजिबल रखा। और जिनको दिया ना उनको भी कुछ अलग रेट नहीं लगा, क्योंकि वो शायद जानती थी कि एवाकाडो कॉस्टली आता है इंडिया में। तो I hope आज की इस रेसिपी से आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, normal pineapple, butterscotch, chocolate, vanilla cake तो हो गए। अगर आप अपने काम को बढ़ाना चाहते हैं, चाहते हैं कि केक के ऑर्डर्स आपके पास और आए, तो फ्रेंड्स बाजार से औरों से कुछ इनोवेटिव, क्रिएटिव और यूनिक आपको बनाना होगा। तो उसी की देखिए फिराक में मैं रहती हूँ और ये मैंने आज आपके लिए एक नई रेसिपी दे दी है। ट्राई जरूर कीजिएगा, एक्सपीरियंसेस भी शेयर कीजिएगा। एंड वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।